Hello and welcome to Telly Talkies. Well दोस्तों, टीवी का एक बड़ा कपल जिसको शादी किए हुए 9 साल हो चुके हैं, लेकिन अब लॉकडाउन की वजह से इनका रिश्ता भी झूल रहा है। इनका रिश्ता कभी भी टूट सकता है क्योंकि इनके रिश्ते में खटास आ चुकी है। किसकी बात कर रहे हैं हम, चलिए हम आपको Telly Talkies पर बताते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर करें और बेल आइकन को भी दबाएं। दोस्तों, टीवी एक्टर करण मेहरा और उनकी वाइफ निशा रावल दोनों ही शादी कर चुके हैं और इनकी शादी को 9 साल हो चुके हैं। इन दोनों का एक प्यारा सा बेटा भी है जो कि सिर्फ 4 साल का है, उसका नाम है कविश। लेकिन अब एक बड़े न्यूज़पेपर की माने तो करण और निशा के बीच का रिश्ता खराब हो चुका है। इन दोनों के बीच में चीजें सही नहीं चल रही हैं। कुछ महीनों से इन दोनों के बीच में एक दूसरे से काफी ज्यादा नाराजगी है। दोनों एक दूसरे से बात भी नहीं कर रहे हैं और रिश्ता टूटने की कगार पर आ चुका है। जी हाँ, हम आपको ये भी बता दें कि दोनों ने वैसे तो चीजों को सॉर्ट आउट करने की काफी कोशिश की, लेकिन अभी तक चीजें ठीक नहीं हुई हैं। करण इस समय पंजाब में अपनी फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर निशा अपने बेटे के साथ मुंबई में रह रही हैं। जब न्यूज़ चैनल ने इनसे बात करने की कोशिश की तो दोनों ने ही इस सवाल को नकार दिया। हम आपको बता दें कि करण मेहरा ने सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में नैतिक का किरदार निभाया था और हिना खान के साथ इनकी जोड़ी सुपर डुपर हिट हुई थी। करण को आखिरी बार सीरियल एक ब्रह्म सर्वगुण संपन्न में देखा गया था। उसके बाद से इनके फैंस को इंतजार है इनकी पर्दे पर वापसी का। वैसे तो करण और निशा ने साथ में नच बलिए जैसा शो भी करा है, लेकिन अब हम यही उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द इनका रिश्ता बैक टू ट्रैक आ जाए। क्या है आपका रिएक्शन, हमें कमेंट्स में जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।